ना तकलीफ ना संघर्ष तो खाक मजा क्या जीने में, थम जाते हैं बड़े बड़े तूफान जब आग लगी हो सीने में। हौसलों को पस्त करने की कला अगर सीखनी हो तो कभी इस कॉमेडियन पर नज़र डाल दीजिएगा। जय Channiyara आजकल सोनी टीवी पर लाफ्टर चैलेंज में नजर आ रहे हैं। उनके जोक ऐसे होते हैं कि दुखी से दुखी इंसान भी खिलखिला कर हंस दे। लेकिन दुनिया को हंसाने वाले जय खुद कितने दर्द से गुजर रहे हैं, जब आपको इसके बारे में पता चलेगा तो आपका कलेजा फटकर बाहर आ जाएगा। जय के हाथ और पैर दोनों काम नहीं करते, वो खड़े नहीं हो सकते और ना ही किसी चीज़ को सही से पकड़ सकते हैं। बेहद ही कम उम्र में उन्हें सेरेब्रल पाल्सी हो गया था, लेकिन इस बीमारी को उन्होंने कभी अपनी कमजोरी नहीं बनने दिया और खुद दर्द झेलकर वो हमेशा लोगों को हंसाते रहे। गंभीर बीमारी से पीड़ित होने के बाद भी जय का जज्बा देख लोग हैरान हो जाते हैं। जय के पैरों का 6-6 बार ऑपरेशन हो चुका है। वो हमेशा दर्द में रहते हैं, लेकिन उनके चेहरे को देखकर कोई इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। जय जैसे टीवी पर मजाकिया दिखते हैं, वैसे वो असल जिंदगी में भी हैं। वो हमेशा अपने आसपास खुशनुमा माहौल बनाकर रखते हैं। ऑपरेशन की वजह से जय के पैरों में दर्द रहता था। इस दर्द की परेशानी से जय का ध्यान हटाने के लिए उनके माता पिता ने उन्हें गुजराती की एक मिमिक्री कैसेट ला कर दे दी। जय को ये कैसेट इतनी पसंद आई कि इसका असर उन पर दिखने लगा। एक बार की बात है, जब जय को देखने के लिए उनके परिवार वाले आए तो उन्होंने पूरी कैसेट ही सुना दी। इसके बाद पहली बार जय के पेरेंट्स उन्हें नवरात्रि के मौके पर स्टेज पर लेकर आए, जिसके बाद जय ने कॉमेडी को ही अपना सब कुछ मान लिया और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जय बचपन से ही लोगों को टीवी पर हंसा रहे हैं। वो तारक मेहता का उल्टा चश्मा, the Kapil Sharma show सहित कई रियलिटी शोज में भी नजर आ चुके हैं। बड़े बड़े Celebrities उनके हुनर को सलाम करते हैं। नेता अभिनेता सब के सब जय के फैन बन चुके हैं। लेकिन लोगों को हंसाने वाले जय का दर्द शायद कोई नहीं समझ सकता। जय को उम्मीद है कि वो एक दिन खड़े होकर लोगों को हंसाएंगे। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि जय का ये सपना बहुत जल्द पूरा हो। जय की ये कहानी उन लोगों के लिए प्रेरणा है जो हालातों से डरकर हार मान लेते हैं और ज़रा सी बीमारी में काम छोड़कर बैठ जाते हैं। फिलहाल जय के लिए आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।